स्वागत है दोस्तों आप सभी का आप YouTube channel exam-para पर। मैं फार्मासिस्ट रॉबिन सिंह एक बार फिर से आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ वीडियो। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फार्मासिस्ट की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, जो कि uprvunl pharmacist की एक्सपेक्टेड कट ऑफ है और इसका जो एग्ज़ाम हुआ है वो 05/april/2021 को हुआ है। ठीक है दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। अब बढ़ेंगे हम लोग अपने वीडियो की तरफ और देखिए वीडियो में सबसे पहला पॉइंट है हमारा पासिंग मार्क। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, वीडियो में मैंने 5 पॉइंट इंक्लूड किए हैं और प्रत्येक point, each point very important, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हैं, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है प्रत्येक पॉइंट। तो आप लोग बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। पासिंग मार्क की अगर बात करें तो देखिए जो पासिंग मार्क है वो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस ये जो भी हैं इनके लिए 33% है और जो हमारे एस सी एस टी हैं इनके लिए 28% है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप 200 नंबर के पेपर में से तैंतीस परसेंट हमारे अगर जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस ये भाई बंधु नहीं ला पाते हैं, ठीक है ना, अगर ये भाई बंधु 33% नहीं लाते 200 में से तो ये फेल हो जाएँगे, इनको इनका कोई मतलब ही नहीं, यानी आप एग्ज़ाम फेल हो गए, यानी छाछठ नंबर, कम से कम छाछठ नंबर आपके पास होने चाहिए एग्ज़ाम क्वालिफाइड करने के लिए, ठीक है। और एस सी एस टी को 28% नंबर लाने हैं 200 में से, यानी फिफ्टी सिक्स, 56 नंबर जो है आपको लाने पड़ेंगे एस सी एस टी भाई बंधुओं को हमारे एग्ज़ाम पास करने के लिए। अगर आप 56 नंबर नहीं ला पाते हैं तो आप फेल माने जाएँगे, ठीक है। अब बढ़ेंगे अगले पॉइंट की तरफ। अपने पेपर का लेवल कैसा था, पेपर के लेवल को देखते हुए हम लोग कट ऑफ अपनी बनाते हैं। तो पेपर का लेवल अगर देखें तो मॉडरेट टू हाई था, यानी आपका मतलब हाई लेवल तक जा रहा था, मीडियम से हाई लेवल तक आपका जा रहा था। पेपर का लेवल बहुत ही अच्छा रहा है, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है। जैसे अगर हम अपना क्वेश्चन पेपर डिवाइड करेंगे तो किस क्वेश्चन पेपर डिवाइड करने पे क्या मिलता है देखेंगे। टोटल 200 क्वेश्चन थे, जिसमें से 150 टेक्निकल थे और 50 नॉन टेक्निकल थे, आप सभी जानते हैं। अगर 150 जो टेक्निकल क्वेश्चन है उनको डिवाइड करें, ठीक है, तो 50 क्वेश्चन तो जो थे वो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल के थे, मतलब उनको सॉल्व करना, अ, बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल था किसी भी मतलब एक्सीलेंट बंदे के लिए भी, ठीक है ना। 100 क्वेश्चन तक आप आराम से सॉल्व कर सकते थे टेक्निकल, जो मतलब वाकई रियली तैयारी कर रहे हैं उनके लिए 100 क्वेश्चन आप आराम से टिक कर सकते थे। लेकिन जो ऊपर के 50 क्वेश्चन थे उनमें से 10 क्वेश्चन भी अगर आप एक्स्ट्रा कर ले जाते हैं सही, तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता, ये मान के चलिए। बशर्ते वैकेंसी जो है वो डिस्प्यूटेड नहीं होनी चाहिए, मतलब किसी ने मतलब अब कहना नहीं चाहिए लेकिन, अ, विवादित नहीं होनी चाहिए। भर्ती प्रक्रिया जो है निष्पक्ष रूप से होनी चाहिए, उसमें किसी भी तरीके की धांधली नहीं होनी चाहिए, है ना, कि अगर जैक कहीं से कोई लगा लेता है या कुछ इस तरीके का, मतलब धर-, भर्ती प्रक्रिया में ही अगर धांधली हो जाए तो मैं नहीं कह सकता हूँ, अदरवाइज़ उनका सिलेक्शन जरूर होगा जिन्होंने 100 के ऊपर 10 क्वेश्चन भी टेक्निकल कर दिए हैं, तो इनका सिलेक्शन जरूर होगा, ठीक है ना। लेकिन करना बड़ा क्रिटिकल है चूंकि पेपर टफ था।
तो जो आपके 50 क्वेश्चन हैं वो हाई लेवल के थे, ठीक है ना। डेढ़ सौ क्वेश्चन से 50 क्वेश्चन आपके हाई लेवल थे, 70 क्वेश्चन जो थे आपके मॉडरेट थे। कैसे थे? मॉडरेट थे, ठीक है। और 30 क्वेश्चन इजी थे। यानी कहने का मतलब ये 30 क्वेश्चन जो है कोई भी कर सकता है बंदा, वाकई रियली जो है डिप्लोमा फार्मेसी के लेवल का आता है ये 30 क्वेश्चन, ठीक है। बाकी 70 क्वेश्चन बैचलर का आता है और बाकी जो 50 क्वेश्चन था वो जीपेट, एम फार्मा, इनके सबके लिए जो बढ़िया था, ठीक है। स्पेशलाइजेशन अगर आपके पास है, खासकर के जीपेट की तैयारी जो कर रहे हैं उनके लिए जो है ये 50 क्वेश्चन मतलब इजी थोड़ा हो जाते, ठीक है। बाकी पेपर वाकई रियली बहुत ही अच्छा था। तो ये था आपका डिवाइड अगर हम करें टेक्निकल पार्ट। अगर हम बात करते हैं नॉन टेक की, तो 50 क्वेश्चन नॉन टेक्निकल में थे, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, जिसमें से जी जी एस जो थी आपकी, जी के जी एस जो थी वो आपकी टफ थी, ठीक है ना, वाकई टफ थी। चूँकि मैंने देखे आपको, अब जैसे इंदिरा गांधी एयरपोर्ट का था, टर्मिनल थ्री कब से ओपन हुआ, ठीक है, या आपसे पूछ लिया गया था कि जो आपके राष्ट्रपति हैं उनके पास कितने तरीके की जो है इमरजेंसीज लगाने की शक्ति है, ठीक है, या फिर आपका जो अटॉर्नी जनरल से रिलेटेड एक आ गया था आर्टिकल्स, और एक आ गया था आपका फंडामेंटल जो राइट्स हैं उनसे, तो मतलब वाकई अच्छे लेवल की जीएस थी। तो जीएस मैं टफ ही कहूँगा। और एक आ गया था हड़प्पा सभ्यता से कि किसने खोज करी थी, तो अच्छे लेवल की जीएस थी। रीजनिंग की अगर बात करते हैं तो इजी टू मॉडरेट थी, यानी कुछ क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते थे रीजनिंग में, और कुछ क्वेश्चंस आपको हो सकता है टफ लगे हों, तो रीजनिंग को मैं इजी टू मॉडरेट ही कहूँगा। और हिंदी की अगर बात करते हैं तो हिंदी भी आपकी इजी टू मॉडरेट थी। मॉडरेट का मतलब एक से दो क्वेश्चन, दो दो तीन क्वेश्चन उनमें से थोड़ा मतलब आपको उलझा सकते थे, बाकी हिंदी ईजी थी, ठीक है। अब अगर बात करते हैं हम लोग लिस्ट की कि कितनी लिस्ट बनने वाली है एग्ज़ाम में, तो एग्ज़ाम में जो लिस्ट बनेगी पॉइंट थ्री है ये। पहले तो आ जाएगा नॉट क्वालिफाइड कैंडिडेट. अगर आप 200 में से छाछठ नंबर जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट नहीं ला पाते हैं तो ये जो है सीधे नॉट क्वालिफाइड हो जाएंगे, आपने एग्ज़ाम पास ही नहीं किया, आप फेल, आप हटिए साइड में अब, ठीक है। दूसरी आ जाएगी वेट लिस्टेड कैंडिडेट, यानी जिन्होंने एग्ज़ाम तो पास किया लेकिन वो फाइनल जो सिलेक्शन है उसमें नहीं पहुंचे, ठीक है, तो उनको वेटिंग में डाल दिया जाएगा कि भैया आपका फाइनली आप जो हमें जिस जिस जितने नंबर रिक्वायर्ड थे, सपोज that हमें नब्बे नंबर से रिक्वायरमेंट थी, नब्बे से सौ के बीच में, चूँकि सौ तो पहुंचा ही नहीं किसी का, सौ मतलब जो भी हो, तो नब्बे मिनिमम हमें चाहिए, नब्बे से लेकर के आगे जो भी हो आपके पास, तो आपके क्या है नवासी हैं, तो आप उस जो है लिस्ट में नहीं पहुँच पाए जिन जितनी जो है नंबर की ज़रूरत uprvunl को है, ठीक है। आपने एग्ज़ाम तो पास किया लेकिन आप उस उतने नंबर नहीं ला पाए जितने नंबर उनको ज़रूरत है, तो आप वेट लिस्टेड कैंडिडेट हो गए जा करके, यानी जब ज़रूरत पड़ेगी तब आपको हो सकता है वो बुला लें।
ठीक है। फिर आ जाएगा शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एग्ज़ाम भी पास किया, जिन्होंने वो कट ऑफ भी क्रॉस करी जिस कट ऑफ की ज़रूरत या जितने नंबर की ज़रूरत U P R V N L को है। मतलब हमें इतने नंबर की ज़रूरत, सपोज that नब्बे नंबर की अगर हमें ज़रूरत है या सौ नंबर की ज़रूरत है या एक सौ दस की ज़रूरत है और आपके एक सौ ग्यारह नंबर हैं, एक सौ दस नंबर हैं, तो आप जो है उनकी जो है रिक्वायरमेंट की कैटेगरी में आ गए कि हाँ हमें इस इतने नंबर के कैंडिडेट ज़रूरत है, ठीक है। तो आप शॉर्ट लिस्टेड हो गए, यानी अब आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे। इन केस शॉर्ट लिस्टेड किए गए कैंडिडेट्स में से कोई नहीं पहुंचता है, किसी के डॉक्यूमेंट्स गड़बड़ है या किसी कारणवश, अ, वहाँ पे, अ, प्रॉपर जो रिक्वायर्ड थी कैंडिडेट्स की संख्या की वो नहीं पहुँचे, आप लोग नहीं पहुँचे, तो उसमें से क्या होगा कि फिर देखा जाएगा कि भैया वेट लिस्टेड देखिए, चेक करिए, वेटिंग भी दी जाएगी आप लोगों को। तो ये देखा जाएगा कि हाँ अब नवासी नंबर टॉप पे है तो इनको बुलाइए आप, है ना, तब उस कंडीशन, उस कंडीशन में आपको वेट लिस्टेड कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ठीक है। तो ये आ गई हो गई आपकी तीन लिस्टें। और एक देखिए अब आपका एक बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसको मैं बता दूं, देखिए ये पांचवा पॉइंट है जो हमारी फाइनल कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है हमारी, जो हमें लग रही कि इतनी जानी चाहिए, वो मैं आपको फोर्थ नंबर पे बताऊंगा। फिलहाल फिफ्थ नंबर पे आप समझ लीजिए कि कैंडिडेट नंबर फॉर वेरिफिकेशन, मतलब जो कैंडिडेट है वो कितने बुलाए जाएंगे, कितने गुना अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे वेरिफिकेशन के लिए। देखिए तो डेढ़ गुना इन्होंने मेंशन किया है कि डेढ़ गुना अभ्यर्थी हमें चाहिए, हम डेढ़ गुना अभ्यर्थी कम से कम बुलाएंगे। तो सब अब जो अपनी वैकेंसी है वो सत्रह है, टोटल वैकेंसी सत्रह है, ठीक है। अगर उसमें हम डेढ़ का मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको पच्चीस दशमलव पाँच बनेगा। लेकिन पच्चीस दशमलव पाँच क्या, क्या कोई आधा कैंडिडेट बुलाएंगे क्या कि भैया चले आओ, आधे आधे आप चले आओ, आधे डॉक्यूमेंट्स ले आओ, आधे आप भी चले आओ, ऐसा नहीं। तो पच्चीस दशमलव पाँच है, या तो पच्चीस बुलाएंगे या तो छब्बीस बुलाएंगे, तो मेरे हिसाब से छब्बीस इनको बुलाना चाहिए। ट्वेंटी सिक्स कैंडिडेट आपके बनते हैं जाकर के डेढ़ गुने, अगर आप ये सत्रह का डेढ़ गुना बुलाते हैं तब, ठीक है ना। और यही जो पैरामीटर्स है वो स्टाफ नर्स के लिए है, ठीक है। तो ये इनका हो गया जाकर के कैंडिडेट नंबर फॉर वेरिफिकेशन के लिए, ठीक। अब हम अपनी बात करेंगे जाकर के कट ऑफ की। देखिए दोस्तों, हमारी जो कट ऑफ है एक्सपेक्टेड वो आपके सामने है। मेरे हिसाब से अभी जो मुझे लगता है कि U P R V N L जितने मार्क्स पे आप लोगों को बुलाएगा वो यही होने चाहिए। जनरल के लिए जो आपकी है वो सौ से एक सौ दस के बीच में रहेगी। मैं अभी इसको डिवाइड नहीं करूँगा आ, मेल फीमेल में, इसलिए नहीं डिवाइड करूँगा क्योंकि इसका मैटर बहुत ही कम पड़ता है, समझ रहे हैं ना। आपके सौ से एक सौ दस नंबर के बीच में जनरल कैटेगरी में अगर आप हैं तो आपको बुलाया जा सकता है, ठीक है, 99% चांसेस हैं। चूँकि मैंने एनसीएल का देखिए आपको बनाया था एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो, बिल्कुल सटीक था उसमें, लेकिन एनसीएल वाले में क्या था, आप माने चाहे ना माने, दूसरे जो पेपर थे वो वाकई लीक हुए थे। तो फार्मासिस्ट की आप क्या गारंटी ले सकते हैं, चूँकि उसमें जो मैक्सिमम नंबर थे 100 में 93 थे और पेपर का लेवल अगर आप देख लेंगे तो जीपेट का पेपर उसके सामने फेल था। अगर आप किसी अच्छे खासे जीपेट कैंडिडेट को बिठा देंगे तब भी वो 93 स्कोर नहीं कर पाएगा, इस बात का मैं चैलेंज करता हूँ। सपोज that आप बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट हैं, आप 70 में से पैंसठ क्वेश्चन चलो आपने कर दिए, ठीक है, पैंसठ कर दिए, लेकिन इतना बड़ा कोई भी एक्सीलेंट कोई कैंडिडेट होता ही नहीं है कि भैया जीएस के 30 क्वेश्चन है उसमें से आप 27 सही कर दें, जीएस आप कभी भी नहीं कर पाएंगे, इस बात का चैलेंज है। 27 जीएस भी अच्छे लेवल की थी, आप पेपर देखिए उठा करके, ठीक है। तो ये कहाँ का नियम है, ये कहीं से भी मुझे सेटिस्फाइड नहीं लगा। और अब आप लोगों को चाहे जो कुछ भी लग रहा हो, लेकिन ये एनसीएल का पेपर बिल्कुल रद्दी था, बिल्कुल दो कौड़ी पेपर था और मतलब कुछ इसमें था ही नहीं। ये मान के चलिए, मुझे तो लगता है ऑलरेडी ये जो है डिस्प्यूटेड रहा है मामला, ठीक है। तो एनसीएल की बात इस पर आप लोग नहीं लागू करेंगे। अगर इसका मामला ये ये अगर फ्रेश रहती है तो 100 से 110 के बीच में रहनी चाहिए। और एनसीएल में भी मैंने जो है बताया था कि हमारे जो एस सी एस टी हैं, जो भी मैंने कटाफ बताई थी एस सी एस टी बंदों की केवल उतनी ही गई थी। मैंने 55 नंबर, शायद मुझे याद है 55 नंबर से 60 नंबर के बीच में बताया था और एस सी एस टी की उतनी ही गई थी, ठीक है। बल्कि ओ बी सी कैंडिडेट के लिए मैंने पैंसठ से 70 के बीच में बताया था या 55 से 65 के बीच में, तो उसमें एक हमारे ओ बी सी कैंडिडेट भी थे जिनका बासठ तिरसठ नंबर पे वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था, ठीक है। बाकी अब आप टॉप पे, जो भाई टॉप पे होगा उसको आप प्रायोरिटी देंगे। अब टॉप पे आपने सत्तानवे नंबर किसी के दिलवा दिए, तिरानवे दिलवा दिए, जो कि आ ही नहीं सकते, इम्पॉसिबल है, तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, है ना। तो मैंने जो आपको बताया था एनसीएल में बिल्कुल सटीक था। बाकी इसमें भी आप देखिए, अगर ये फ्रेश रहती है तो इसमें 100 से 110 मैक्सिमम जा सकती है, इसके ऊपर नहीं जानी चाहिए, क्योंकि पेपर का लेवल बहुत ही ज़्यादा टफ था और बहुत ज़्यादा अच्छा था। ओबीसी की बात करते हैं तो 90 से 100 के बीच में ओबीसी हमारे रहेंगे और एससी एसटी की बात करते हैं तो 75 से 82 के बीच में एससी एसटी का रहने का चांसेस हैं। और अब मैं आपको बताऊं कि जो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मैं आपको uprvunl के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। अगर मतलब क्या वो रख सकते हैं, अगर मैं अपनी पर्सनली बात करूं तो मुझे जो जनरल की कट ऑफ है, चूँकि पेपर का लेवल इतना ज़्यादा अच्छा था, 100 से 110 के बीच में जाने की मुझे तो आसार, मतलब मुझे लग रहा है कि ये भी ज़्यादा है, ठीक है। अगर जनरल की जानी चाहिए तो 90 से 100 के बीच में जानी चाहिए, ठीक। ओबीसी की जानी चाहिए तो 80 से 90 के बीच में जानी चाहिए, और एससी एसटी की अगर जानी चाहिए तो इनकी भैया पैंसठ से 75 के बीच में जानी चाहिए। इससे ज़्यादा अगर कट ऑफ जाती है तो हम कुछ बता नहीं सकते। बाकी जैसा मुझे लग रहा है, जिस तरीके से लोगों का रिस्पॉन्स है, जिस तरीके से लोगों के मार्क्स हैं, मुझे लगता है ये कट ऑफ जो है जानी चाहिए। बाकी अगर प्रोफेशनली कट ऑफ जो इनकी ऑफिशियली आती है तो वो इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, जो मैंने ये अभी आपको आवर एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई। बाकी अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो इतनी कट ऑफ सफिशियंट है, ठीक है। चूँकि 33% इन्होंने पासिंग मार्क रखा, पासिंग मार्क भी देखा जाता है, पासिंग मार्क के हिसाब से ही पेपर सेट किया जाता है। एनसीएल में इन्होंने 40% रखा था, 40%, यानी 100 में 40 नंबर लाएंगे आप तब पास माने जाएंगे। तो उसमें वाकई जो पेपर था वो सत्तावन साठ नंबर वालों का सिलेक्शन हो जाना चाहिए था, 70 नंबर तक लोगों के आए हैं, लेकिन इसके ऊपर आना थोड़ा डिस्प्यूटेड लग रहा है मुझे, ठीक है। तो ये देखिए हमारी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है दोस्तों, ठीक है। तो यही था जो पूरा वीडियो है। बाकी आप लोग बताइए कमेंट करके कि आपको क्या लगता है किस तरीके की कट ऑफ जानी चाहिए, कितनी कट ऑफ जानी चाहिए। और साथ ही साथ आपके लिए एक यूपी एनएचएम की एक बड़ी खबर है, वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। Thanks for watching the video, thank you so much.